आज उत्तर प्रदेश सरकार के प्रयासों और लोगों के सहयोग से राज कुरोना की तूसी लहर से प्रभावी रूप से लड़ रहा है और प्रदेश सरकार द्वारा कोविट की दीसरी लहर के विरुद भी उप्युक तैयारिया की गई हैं कोविट की दीसरी लहर में 20 वर्ष से कम आयू वर्ग के बीच संक्रमण के सबसे अधिक संक्रट को भांगते हुए प्रदेश सरकार ने राज के सभी चिकितसा संस्थानों में 432 पीडियाट्रिक आईसी यू बेट्स थापित किये हैं बच्चों के लिए 100 बेट का अलग से तयारी करी हैं जिसमें 50 बेट पीडियाट्रिक इंटेंसिव केर उनिंट पीकू के हैं और 50 बेट आईसुलेशन बॉर्ड में हैं और पूरी तरीके से उसमें तयार हैं उत्तर प्रदेश के सभी अस्पतालों में पर्याप्त मात्र में ऑक्सिजन के आपकूलती के लिए 400 नए ऑक्सिजन संयंत्र थापित किये जा रहे हैं साथ ही हर अस्पताल में वेंटिलेटर्स की उप्युक्त संख्या भी सुनिश्यत की गई है बच्चों की इलाज के लिए मानफ संसाधर की कमी ना हो इसलिए सरकार द्वारा प्रदेश के हर जिलासपताल में पीडियाट्रिक मरीज के उप्चार हिर्दू मानफ संसाधर प्रशिक्षन देने की शुवात की जा रही है जहां विशेश अग्यों द्वारा चिकित्सकों और नर्सों को प्रशेक्ष्ण विया जा रहा है पैंडेमिक की तैयारी हर जगे से वो पीक पर है गर्मन का सपोर्ट हो, ऑक्सिजन मैनेज करना हो, दवाया मैनेज करना हो उत्तर प्रदेश सरकार ने अपनी दूर गामी सूच से कर ली है तैयारी तीसरी लहर की